तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैं MA Cultural Studies Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर MA Cultural Studies का जो कोर्स है जी आखिर होता क्या है। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं MA Cultural Studies Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो एमए का मतलब होता है मास्टर ऑफ आर्ट्स और MA Cultural Studies का जो कोर्स है, जय कोर्स एक पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो जय कोर्स दो वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल चार सेमेस्टर होते हैं। तो कल्चरल स्टडीज़ एक ऐसी फील्ड है जो समाज, संस्कृति और संवेदनाओं को एक्सप्लोर करती है। इसमें लिटरेचर, आर्ट, मीडिया और सोसाइटी के जो एस्पेक्ट्स होते हैं वो इसमें शामिल होते हैं। यह कोर्स स्टूडेंट्स को कल्चरल एक्सप्रेशंस और उनके इम्पैक्ट को एनालाइज करने की स्किल्स को प्रोवाइड करता है। इसके साथ इस कोर्स के माध्यम से स्टूडेंट्स को diverse cultural contexts, social issues और कल्चरल आर्टिफैक्ट्स पर भी विचार करने का मौका मिलता है। इसमें पॉप कल्चर, लैंग्वेज और जेंडर स्टडीज़ में एक्सेट्रा शामिल होती हैं। अगर आप कल्चरल स्टडीज़ की कोर्स में और ज़्यादा डीपली से अगर आप स्टडी करना चाहते हो तब तो आपके लिए एमए का जो कोर्स है जो आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट दे सकता है। और साथ ही इस कोर्स के माध्यम से आपको रिसर्च वर्क और थीसिस वर्क भी आपको करवाया जाता है। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में आपको एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो बैचलर की जो डिग्री है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो बैचलर की जो डिग्री है उसे आपको 50% मार्क्स से ज़्यादा आपको पास करनी पड़ेगी, तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस उन्हें प्रेफर करते हैं जिन स्टूडेंट्स ने जो बैचलर की जो डिग्री होती है वो कल्चरल स्टडीज़ से पास की होती है। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ का और जो कॉलेजेस का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इस कोर्स के रिगार्डिंग वो डिफरेंट भी हो सकता है। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप कल्चरल रिसर्चर बन सकते हो, आप म्यूजियम एडमिनिस्ट्रेटर बन सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो लेक्चरर या टीचर की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। तो जैसा आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है।
अभी आपसे मैं सिलेबस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार का जो सिलेबस होता है उसे आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप varieties of cultural studies, Hind Swaraj, research methodology, understanding western culture etcetera जो टॉपिक्स और जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के माध्यम से दोस्तों आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि ऑफिसर यूनिवर्सिटीज़ के और जो कॉलेजेस के सिलेबस के हिसाब से जो जो सब्जेक्ट हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैंने MA Cultural Studies Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर जरूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।